ओम नमः सिद्धेभ्य। नमो जीर्णाणम सभी को सादर शुद्धात्म वंदन। आज भाद्रपद शुक्ल बारस का यह शुभ दिन और आज सोनगढ़ से प्रसारित होने वाला संदेश जो आज दस लक्षण महापर्व के उपलक्ष्य में उत्तम सत्याग धर्म के उपलक्ष्य में प्रसारित हुआ है। तो चलिए हम देखते हैं आज का संदेश। यह संदेश श्री कार्तिकेय अनुप्रेक्षा जी ग्रंथ के आधार से लिया गया है, जो स्वामी कार्तिकेय स्वामी के द्वारा विरचित है, जिसमें बारह भावनाओं का सुंदर वर्णन किया गया है। तो आइए हम इसमें से उत्तम त्याग धर्म के स्वरूप को समझते हैं। जो मिष्ट भोजन को, राग द्वेष को उत्पन्न करने वाले उपकरणों को तथा ममत्व भाव के उत्पन्न होने में निमित्त वसतिका को छोड़ देता है, उस मुनि के त्याग धर्म होता है। बहुत ही सारगर्भित आज का यह संदेश, जिसमें मुनिराज जो सकल व्रति बर भागी, भव भोगन ते वैरागी, ऐसे जो महामुनिराज हैं, उनके स्वरूप का यहाँ पर वर्णन किया गया है कि वह कैसे त्याग धर्म के धारी होते हैं। तो जिन जो रस नीरस भोजन करते हैं, जिन्होंने भोजन के प्रति का राग और द्वेष दोनों तरीके का भाव का त्याग किया, उससे रहित है, यानी भोजन अच्छा है या बुरा है, इस प्रकार के राग भाव से जो विरक्त हैं। फिर उपकरण को तथा ममत्व भाव को उत्पन्न होने के निमित्त कौन से उपकरण, संयम में में सहायक होने वाले उपकरण और वसतिका आदि, जो उनके रहने का स्थान होता है उसे वसतिका कहते हैं। जो मुनिराज को जंगल वन जंगल में ठहरने के लिए एक कुटिया समझ लें, उसको वसतिका कहते हैं, तो उसको भी छोड़ देते हैं। ऐसे मुनिराज को त्याग धर्म होता है। देखिए, मुनिराज वन जंगल में वसतिका का प्रयोग तो करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि उसको अपना मानकर वहीं पर हमेशा के लिए रुक जाए। बस तीन या चार दिन का आगम में उल्लेख है कि इतने दिन तक मुनिराज एक जगह पर रह सकते हैं, उसके बाद वो अन्यत्र विहार करते हैं। इस प्रकार आगम में उल्लेख है। तो अपने साथ वो वसतिका को नहीं लेके जाते या वहाँ सामान छोड़कर नहीं जाते, आएंगे और ठहर के और आगे बढ़ जाएंगे। तो इस इस प्रकार वो उस वसतिका के भी राग से विरक्त होते हैं। ऐसे हैं महामुनिराज। सार रूप में कहे तो वो सर्व प्रकार के आरंभ परिग्रह से विरहित होते हैं। इस प्रकार यहाँ पर महामुनिराज की चर्चा चल रही है। तो ऐसे उत्तम त्याग के धारी महामुनिराज होते हैं। तो ये उत्तम त्याग धर्म क्या है, इसका हम एक सामान्य स्वरूप समझते हैं।
क्योंकि देखिए त्याग धर्म महाव्रत भी है और श्रावकों के योग्य आचरण करने के रूप में भी त्याग धर्म का उपदेश दिया है, क्योंकि आगम में दोनों तरह का उपदेश आता है। ऊंची भूमिका के लिए या मुनि धर्म का उपदेश आता है, और जो मुनि धर्म को अंगीकार नहीं कर सकते हैं तब उनके लिए श्रावक धर्म का भी उपदेश शास्त्रों में आता है। तो यहाँ पर हमें यह समझना है कि त्याग किसका करना, क्या है ये त्याग। त्याग और ग्रहण, देखिए ये दो शब्द आपस में साथ साथ ही चलेंगे। यदि किसी का त्याग होगा तो किसी का ग्रहण भी होगा। तो यहाँ पर कहा कि बुरी वस्तु का हम त्याग करते हैं। त्याग किसका करते हैं? बुरी वस्तु का। और हम दान किस, क्या, कौन सा देते हैं? तो अच्छी वस्तु होगी, जो अपनी वस्तु होगी उसका हम त्याग दान देंगे, और जो पर वस्तु होगी, बुरी होगी, उसका त्याग करेंगे। इस प्रकार से समझना। जैसे धन, वस्त्र, भोजन आदि, यह सब कैसे हैं? ये हम व्यवहार से कहते हैं कि हमने दान दिया, लेकिन ये दान नहीं है। निश्चय से इसको दान नहीं कहते। क्यों? क्योंकि ये तो सारे जड़ पदार्थ हैं, ये मेरे आत्म स्वभाव से तो अत्यंत भिन्न है, अचेतन पदार्थ है ना। अचेतन पदार्थ, चेतन पदार्थ और मोह राग द्वेष एक क्षेत्र गाँव ही संबंध रखने वाला मेरा ये आत्मा, इस आत्मा और शरीर, इस प्रकार इन चार चीज़ों से भेद ज्ञान किया जाता है। और फिर पाँचवें नंबर पे क्या आती है? मेरी ज्ञान की एक समय की निर्मल पर्याय, जो केवल ज्ञान रूप निर्मल पर्याय है, वो भी कैसी है? छोड़ने योग्य है, वो भी मेरी नहीं है, क्योंकि ज्ञान की निर्मल पर्याय है ना, वो मेरी नहीं है। मेरा, मेरा तो क्या है? एकमात्र ज्ञान, ज्ञान, ज्ञान वाला स्वभाव, जानने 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 वाला, जो मात्र जानने वाला स्वभाव है ना, सिर्फ वही मैं हूँ। मात्र ज्ञान, सिर्फ ज्ञान मात्र ही मैं हूँ। बाकी जितनी भी चीज़ें वो कैसी है? पर द्रव्य है। तो ये जो हमारे अचेतन द्रव्य, ये तो मेरे से वैसे ही भिन्न है, तो इनका दान देना, इनका त्याग करना, उसका कोई प्रयोजन ही नहीं है, निरर्थक है। वो तो जड़ पदार्थ है जो मेरे स्वभाव से अत्यंत भिन्न है। मेरे आत्मा में तो मोह, राग, द्वेष आदि विकारी भावों का भी प्रवेश नहीं है, तो उनके त्याग की भी यहाँ पर बात नहीं चल रही है। फिर क्या कहा कि मेरे आत्मा में अनंत शक्तियाँ हैं, उनमें से एक त्यागो उपादान शून्यत्व शक्ति है, जिससे मेरा आत्मा परिपूर्ण है। जब आत्मा पर द्रव्य को ग्रहण ही नहीं करता तो फिर त्याग किसका करना है? यहाँ क्या लेना कि ज्ञान ही प्रत्याख्यान है, जो हमें ज्ञान हुआ उसी में त्याग है। इसीलिए क्या कहा आगम में लिखा है कि ज्ञान ही प्रत्याख्यान है। अब उत्तम त्याग धर्म का मतलब, तो यहाँ पे सच्चे मन से कषाय और मिथ्यात्व का त्याग करना, इसके अलावा आत्मशुद्धि के लिए क्रोध, मान, माया और लोभ जैसे विकारी भावों को भी छोड़ना, Uttam Tyaag धर्म है। साथ ही अपने उपभोग के धन, धान्य आदि पदार्थों का सुपात्र को दान करना, यह भी त्याग की श्रेणी में आया। क्योंकि देखिए त्याग के बहुत सारे भेद होते हैं ना, कोई भी चीज़ आगम की लेंगे ना, उसके सबके अलग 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 कैटेगरीज है कि कौन से जीव के कैसे परिणाम होते हैं, उसको कैसी चीज़ ग्राह्य है। जैसे अभी मैंने कहा कि मात्र ज्ञान मात्र ही मैं हूँ, बाकी सब तो मैंने ग्रहण ही नहीं किया, तो ये कहाँ से बात चल रही है? ये ये आत्मद्रव्य दृष्टि से बात चल रही है ये वाली, है ना। तो हमें सबसे पहले तो आगम की भाषा को समझने के लिए नयों का ज्ञान होना आवश्यक है। दो प्रकार के नए कहें, द्रव्यार्थिक नय और पर्यायार्थिक नय, और इधर देखें तो निश्चय और व्यवहार नय। इस प्रकार दो प्रकार के नय कहें तो कब कौन सी बात कौन से नय के साथ कही जा रही है, ये हमें ख्याल होना जरूरी है। देखिए अभी जो ये बात कही कि मैं ज्ञान मात्र हूँ, तो ये शुद्ध द्रव्यार्थिक नय की बात है। तो जब शुद्ध द्रव्यार्थिक नय से बात करेंगे तो हम यही समझेंगे, जो निर्णय लेना है ना, निर्णय ज्ञान में हमें यही करना है कि मैं एकमात्र ज्ञान स्वभावी हूँ। जो हमारा कार्य सिद्ध होना है वो कार्य हमारा इसी से सिद्ध होगा। लेकिन यदि हम पर्यायार्थिक नय को मुख्य रख के बात करेंगे तब वहाँ पर हम क्या कहेंगे कि भाई हमें बुद्धिपूर्वक अभक्ष्य वस्तुओं का त्याग करना है, शुद्ध वस्त्रों का ग्रहण करना है, इस प्रकार हम मोह राग द्वेष का त्याग करना है। इस प्रकार हम यहाँ पर ये व्यवहार से कथन कहने में आता है। <clears throat> फिर क्या कहा कि दान देना है, किसको देना है, तो सुपात्र को दान देना है। अब देखिए यहाँ उसकी भी बहुत सारी कैटेगरी हो जाएगी कि त्याग के लिए हमने क्या किया, अनावश्यक और अपनी जो प्रिय वस्तु है उसका त्याग किया, और दान किसका किया, जो हमारी अच्छी वस्तु है उसको हमने चार सुपात्रों को दान दिया। तो सुपात्र को दान देना भी वो चार प्रकार का आगम में कहा है। कौन सा, तो आहार दान, औषधि दान, अभय दान और ज्ञान दान। कहीं कहीं पर अभय दान की जगह पे वसति का दान भी आता है कि वसति का दान रत्नकर्ण श्रावकाचार्य जी में वसति का दान को लिया गया है। फिर धन, तो धन को कैसे दान, जो हमने ज्ञान दान दिया, औषधि, आहार, अभय और धन दान, तो वो हम जो लौकिक में हम देते ना उसको दान की श्रेणी में लेते, लेकिन वो इन सब में निहित गर्भित हो जाता है। तो धन हमारा कैसा है, बिजली की चमक के समान है, नाशवान है। इसीलिए मनुष्य भाव में इसका दान दे, उसका लाभ लेना चाहिए कि हमारे पास जितना द्रव्य है उसको क्या करना चाहिए, तो बुद्धिपूर्वक हमेशा सत्कार्यों में लगाएं। धन को ग्यारहवां प्राण भी कहा है, दस प्राण कहे ना, उसमें ग्यारहवां प्राण धन को भी लिया है कि यदि आपके पास धन नहीं होगा तो बहुत आकुलताएं बढ़ेगी। तो यदि आप अपना मन को आत्मा में लगाएंगे ना निश्चल प्रवृत्ति से, तो उसमें भी अभी लौकिक में देखें जीवन में तो धन भी जरूरी है, तो उसको भी उपयोग कैसा करना है, उसका सदुपयोग सुपात्र दान को लगाने के लिए मंदिर आदि जिनालय बनवाओ, जो सुपात्र तीन प्रकार के जीव का है उनको दान दो। इस प्रकार वहाँ पे खर्च करना। इसके लिए हम अभी आगे और अपन चर्चा करेंगे कि सुपात्र दान कौन से हैं, कुपात्र दान कौन से हैं। आत्मशुद्धि के उद्देश्य से विकार भाव छोड़ना तथा स्व पर उपकार की दृष्टि से धन आदि का दान करना, यह क्या कहा? त्याग धर्म कहा। अतः भोग में लाई गई वस्तु को छोड़ देना वह भी क्या है? त्याग धर्म है। आध्यात्मिक दृष्टि से राग, द्वेष, क्रोध, मान आदि विकारी भावों का आत्मा से छूट जाना ही त्याग है। यहाँ छूट जाना मतलब क्या लेना कि सहज छूट जाना, आपका वहाँ पर विकल्प ही नहीं है। दृष्टि जब अपने आत्मस्वरूप पे लगेगी तो बाहर के विषयों पे दृष्टि हट जाएगी। जैसे जब कभी हमें कोई हमारा कार्य हो या हमारी जैसे एग्ज़ाम आ रही हो, तब रुचि काय में रहती है? पढ़ाई में रुचि रहती है। तो जब पढ़ाई में रुचि रहती है तो हमें बाहर की कोई चीज़ हमें ध्यान नहीं आती कि कहाँ क्या हो रहा है, हमारे खाने में क्या चीज़ डली है क्या नहीं है, कुछ पता नहीं चल रहा है। हमें नींद आ रही है, पानी की प्यास लग रही है, कुछ पता नहीं चलता। क्यों? क्योंकि रुचि हमारी उधर लगी है। और जब रुचि नहीं होती तो हमें सारी चीज़ें याद आती हैं। तो उसी प्रकार यहाँ पर लेना कि जब हमारी दृष्टि आत्म स्वभाव पर टिकी रहेगी तब ये मोह राग द्वेष के परिणाम आ रहे, कोई हमें कुछ बोल रहा है, कोई हमारी तारीफ़ कर रहा है, हमारी निंदा कर रहा है, अपशब्द कह रहा है, हमें कुछ ध्यान ही नहीं होता है। क्योंकि हम उसको क्या करते हैं, इग्नोर कर देते हैं कि हमारे लिए भी प्रयोजनभूत नहीं है, प्रयोजनभूत हमारा कार्य है। तो हमारी वहाँ से दृष्टि हट जाती है। तब उसको क्या कहा कि सहज ही उसका त्याग हो गया। तो इस प्रकार धन आदि से ममत्व छोड़ना और अन्य जीवों की सहायता के लिए दान देना, कि जो कोई दीन दरिद्र हो उनको दान देना। तो ऐसे दान भी कैसे गए, चार प्रकार के दान देना है। पात्र दान, दया दान, अन्वय दान और समदान। तो अब इसको कैसे समझेंगे? देखो पात्र दान भी तीन प्रकार का होता है, उत्तम, मध्यम और जघन्य। अब उसमें उत्तम, मध्यम, जघन्य में भी किस किस को देना? तो उत्कृष्ट उत्तम पात्र तो कौन है? मुनि आरिका, जो निर्ग्रंथ वीतरागी मुनि है, मुनि आरिका, ये उत्तम पात्र हैं। फिर एलक छुल्लक आदि जो व्रती है, व्रती श्रावक है, ये कैसे हो गए? मध्यम पात्र। और जो मतलब इसमें एलक छुल्लक सम्यक दृष्टि ये सब मध्यम पात्र में आ गए, जगन बिना व्रत वाले। और जो व्रत वाले हैं वो जघन्य अव्रती हैं, वो जघन्य पात्रदान वाले आए। जैसे चतुर्थ गुणस्थान व्रती है ना, उनका भी व्रत नहीं है तो वो जघन्य सुपात्र दान में आ गए। फिर यहाँ पर महाव्रती मुनि जो उत्तम पात्र है, अणुव्रती श्रावक मध्यम पात्र, व्रत रहित सम्यक दृष्टि जघन्य पात्र, इस प्रकार इसको समझना। अब यहाँ पे दूसरा क्या था, हमने ऊपर चार दान पढ़े ना, आहार दान, ज्ञान दान, औषधि दान और अभय दान। तो ये भी चार प्रकार के दान इस प्रकार सबको देना। आहार दान मुनिराजारिकाओं को, उनको औषधि दान की अगर किसी को कोई रोग आदि हो जाए तो उनके लिए उपयुक्त शुद्ध प्रासुक औषधि का दान देना। और जब मुनिराज होते हैं वो ज्ञान उनको पढ़ने के लिए शास्त्र आदि भेंट करना, तो वो हो गया ज्ञान दान में हुआ।
अभय दान या वसति का दान, जैसे वन पर्वत आदि निर्जन स्थानों में मुनि आदि जो त्यागी व्रतियों को ठहरने के लिए गुफा, मठ, इस प्रकार वसति का बनवा देना, जहाँ पर निर्भय रूप से मुनिराज आदि ध्यान में लीन रह सके, उसे कहा वसति का दान। तो इस प्रकार के जो दान है ये भी प्रतिदिन श्रावकों को करने योग्य हैं। ये श्रावकों के योग्य बताई भूमिका, मुनियों के योग्य नहीं, क्योंकि मुनियों के पास तो परिग्रह ही नहीं है, तो वहाँ पर वो क्या देते हैं, वो सीधे ज्ञान दान देते हैं और अभय दान। इस प्रकार के समोसरण में अगर आप देखेंगे ना तो समय समरण में एक साथ चारों प्रकार के दान होते हैं। तीर्थंकर भगवान की दिव्य देशना से ज्ञान दान मिल रहा है। समोसरण में किसी को भूख आदि तृषा भूख लगती नहीं है तो वो हो गया आहार दान। धन आदि की जरूरत नहीं है वहाँ पर, औषधि कोई रोगी होता नहीं है तो वहाँ पर औषधि दान। इस प्रकार से वहाँ पर चार प्रकार के दान मिलते हैं। अच्छा, अभी हम और इसको सूक्ष्मता से देखें। श्री रत्नकंठ जी श्रावकाचार्य जी में पात्र दान का बहुत ही सुंदर विवेचन किया है दान के प्रकरण में। उसमें जो तीन प्रकार के दान बताएं, उसमें एक सुपात्र दान, कुपात्र दान और अपात्र दान बताया। तो सुपात्र दान तो अभी हमने चर्चा की, अब यहाँ कुपात्र दान, तो कुपात्र किसे कहा? तो कुपात्र यानी कि जो उस दान के योग्य नहीं है, उसके पात्र नहीं है ना, योग्यता नहीं रखता, वो कुपात्र दान, उसको करुणा दान भी कहते हैं। तो जो जो व्रती नहीं है, जो सम्यक दृष्टि नहीं है, सम्यक दर्शन से चालू करते हैं। उत्तम पात्र में सबसे जघन्य कौन से थे? सम्यक दृष्टि श्रावक। तो जो सम्यक दृष्टि श्रावक नहीं है, मिथ्या दृष्टि है और जिन शासन के प्रेरक नहीं है, वो सब काय में चले जाएंगे? कुदान, दया, करुणा दान में चले जाएंगे। तो उस प्रकार जो ये कुपात्र को दान दिया गया है वो निरर्थक है। किस प्रकार उसमें एक बहुत सुंदर उदाहरण दिया है कि शव को मंडाने की तरह, जैसे कोई पुरुष शव को वस्त्राभूषण से सजा दे तो उससे क्या फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि वो निरर्थक है ना। शव को आप कितने भी वस्त्राभूषण पहनाओ उससे कोई उसको फ़र्क नहीं पड़ने वाला। ऐसे ही कुपात्र दान को दिया गया दान किसी भी कार्यकारी, किसी भी कार्य उससे फल का नहीं है। उसका फल क्या है? उसमें फल दिया है कि जो कुपात्र दान को देना है उसका फल है कुभोग भूमियों में जन्म। अब ये कुभोग भूमियाँ कहाँ हैं? जो लवण समुद्र और कालोदधि समुद्र है, इसकी जो बाहर की बाउंड्री है ना, वो बाउंड्री के दोनों साइड, दोनों कोनों पे, लवण समुद्र के दोनों कोनों पे और कालोदधि समुद्र के भी दोनों कोनों पे चौबीस चौबीस ऐसी कुभोग भूमियाँ हैं जो अंतर्द्वीप कहलाती है। समुद्र में अंदर गहराई से द्वीप, वहाँ पर एक भवन और ऐसे बने होते हैं जहाँ पे ये दस प्रकार के कुभोग भूमि के जीव रहते हैं, दस प्रकार के रहते हैं। बहुत सुंदर वर्णन है, आप इनको कभी पढ़ो डिटेल में। अभी हम यहाँ पे इसको बहुत डिटेल में नहीं लेकर जाएंगे, लेकिन कुभोग भूमि के जीव इसका फल है। किसका? कुपात्र दान देने का फल उत्तम, और सुपात्र दान देने का फल उत्तम फल है। स्वर्ग, स्वर्गाधिक उत्तम पुण्य का बंध कराने वाला है। अब अपात्र यानी जो पात्र ही नहीं है, जो दान देने का पात्र ही नहीं है उसको कहा अपात्र, तो उसको दिया हुआ दान तो और भी निरर्थक है, उसका कोई फल नहीं है। इस प्रकार यहाँ पर समझना। तो यहाँ पर हमें इसका मतलब ये समझना है कि दान भी देना है तो कहाँ देना, किसको देना, किस तरीके से देना, ये विवेक पूर्वक यदि हम दान देते हैं तो हमारे उस दान का फल है। जैसे आगम में लिखा है कि एक छोटी से छोटी भगवान की जिन प्रतिमा का विराजमान करना भी अनंत पुण्यबंध का कारण है। क्यों पुण्यबंध का कारण बोला? क्योंकि वो जिन प्रतिमा जो जो देखेगा उसको कभी न कभी किसी न किसी को उसको देख के परिणाम विशुद्धि होगी, सम्यक दर्शन की प्राप्ति होगी, तो उसका पुण्य भी उसको लगेगा। कहते हैं ना जिन प्रतिमा जिन सार की, तो इस प्रकार जिन प्रतिमा को विराजमान करने का ऐसा महापुण्य बन बताया है। जिन मंदिर बनवाना, जिनवाणी का जिनवाणी का साख सुरक्षा करना, उसकी वैयावृत्ति करना, जिन धर्म आदि जो हमारे अनायत आयतन कहे हैं, जिन धर्म के आयतन आयतनों को सुरक्षित रखना, ये सब सुपात्र दान में आ जाएगा। और अनायतन किसको कहा, उससे जो विपरीत है उसको आपने अनायतन समझना, और वो हमारे लिए किसी भी प्रकार के कार्यकारी नहीं है, उससे पाप का बंध होता है, ऐसा समझना। चलिए अभी हम यहाँ से आज की रत्न कणिका देखते हैं कि आज की रत्न कणिका में कौन सी विशेष बात आई है, क्योंकि ये दान का प्रकरण भी इतना विस्तृत है कि हम इस पे जितनी चर्चा करें उतनी कम है, लेकिन अभी हम यह सारभूत तरीके से कर रहे हैं। तो चलिए रत्न कणिका में आज लिखा है कि दस लक्षण पर्व का आठवां दिन है, उत्तम त्याग धर्म। त्याग धर्म की व्याख्या क्या है, ऐसा प्रश्न किया है। तो मुख्य तो मुनि की व्याख्या है ना, मुनि तो संसार देह भोगों के मोह का त्याग है। मुनि किसका नाम बताया? मुनि को तो संसार देह भोग के मोह का त्याग है, अंतर में मिथ्यात्व अव्रत का त्याग है, सम्यक दर्शन और अनुभव की स्थिरता का ग्रहण है, चारित्र स्वरूप आनंद में रमणता ये तो है, पर जिसका काम होता है ऐसे इष्ट भोजन को छोड़े। भोजन लेने की इच्छा होती है तो इसमें इष्ट भोजन का राग छोड़ना वह त्याग है। उपकरण में पुस्तक, पीछी और कमंडल, ये तीन उपकरण हैं। इसमें भी राग द्वेष को उपजाने वाले उपकरण का त्याग करें तथा ममत्व के कारणभूत वसतिका का त्याग करें, ऐसे मुनि को त्यागी कहने में आता है। ऐसा यह दस लक्षण महापर्व के ऊपर जो उद्गार कहें उसके अनुसार ये बात कही है। देखिए यहाँ पर है ना मुख्य बात क्या है, सारी ही बात सार गर्भित है, लेकिन इसमें क्या कहा कि किसी चीज़ का त्याग करना है और किसी चीज़ का ग्रहण करना है, ये शब्द आए ना, क्योंकि जहाँ पर त्याग किया तो वहाँ पर कुछ ना कुछ ग्रहण होगा, ऐसा भी इसमें निहित है। तो यहाँ पर हमें दोनों विषयों को अच्छी तरीके से समझना है कि दोनों का क्या मतलब निकलता है, क्योंकि जब तक हम कोई बात को अच्छी तरीके से समझेंगे नहीं ना, जब तक हमारा क्लियर बोलते हैं ना, ज्ञान में क्लियर नहीं होना चाहिए, क्लियर नहीं होगा। देखिए, पैर में लगा कांटा और ज्ञान में, ज्ञान का जो भूल, ये दोनों ही बहुत ही दुखदाई है। हमेशा इससे दूर, अगर थोड़ी भी हमें कोई समझने में कहीं भूल आ रही हो तो उसे तुरंत किसी ज्ञानियों के द्वारा उसको समझ के उसको भूल को सुधार करना चाहिए। यहाँ पे हमें ये विचार करना है कि जैन धर्म में त्याग का अर्थ, त्याग को धर्म कहा है, ठीक है ना। तो त्याग को भी धर्म कहा है, ग्रहण का धर्म और त्याग, त्याग पूर्वक ग्रहण करना और ग्रहण पूर्वक त्याग करना, इनका क्या अर्थ है, इस पे भी हमको बहुत ही सूक्ष्मता से विवेचन करना आवश्यक है। तो ज़रूर इसके ऊपर भी अपना आप मौलिक चिंतन ज़रूर करें कि क्या चीज़ का हमें त्याग करना है, क्या ग्रहण करना है, मेरा आत्मा त्याग और ग्रहण कर सकता है या नहीं कर सकता है ये, क्योंकि देखो आत्मा कैसा है, त्यागोपादान शून्यत्व शक्ति से परिपूर्ण है। ना तो आत्मा ने द्रव्य दृष्टि से, हाँ द्रव्य दृष्टि से ना तो आत्मा ने कभी किसी चीज़ को ग्रहण किया है और ना ही कभी किसी चीज़ का त्याग किया है, ठीक है ना। दोनों से कैसा है, मेरा आत्मा विरक्त ही है। आत्मा क्योंकि कैसा है, मेरा आत्मा मात्र जानता है, ज्ञान मात्र है मेरा आत्मा, ऐसा हमने अनुभव किया द्रव्य दृष्टि से। तो ये दृष्टि हमारी शुद्ध दृष्टि है जो सिद्ध समान शुद्ध हमें बताती है।
चलिए अभी हम कुछ दस लक्षण धर्म के ऊपर आज उत्तम त्याग धर्म की कुछ पंक्तियों का वांचन करते हैं। मैं हूँ मैं एक शुद्ध चिन्ह मात, अन्य न मम परमाणु मात। मोहादि औपाधिक भाव, मेरे नहीं मैं ज्ञान स्वभाव। मैं स्वभाव से आनंद रूप, द्विविधि परिग्रह दुख स्वरूप। परिग्रह त्याग अकिंचन धर्म, धारी मुनेश्वर नाशे कर्म। श्रावक भी परिमाण कराई, परिग्रह में की चित रुचि नाही। यो उत्तम आकिंचन सार, पूजो धारो भव्य समार, पूजो धारो भव्य संभार। नहीं परमाणु मात्र भी अपना सम्यक श्रद्धा लावे। मूर्छा भाव परिग्रह दुख में तज शाश्वत सुख पावे। स्वयं स्वयं में पूर्ण अनुभव आकिंचन अमलान। अहो दस लक्षण धर्म महान, अहो दस लक्षण धर्म महान। सहज किन सहज अकिंचन रूप नहीं, परमाणु मात्र मम।
भाव शुद्ध चिद रूप, होय सहज निर्ग्रंथ पद। चहु गति फणि विषहरण मणि, दुख पावक जलधार। शिव सुख सुधा सरोवरी, सम्यक त्रिनिहार। ओम ह्रीं श्रीं उत्तम तप धर्मांगाय नमः।
तो चलिए, अभी हमने आज यहाँ इस Uttam Tyag Dharm का सारभूत हमें क्या ग्रहण करना है। तो सर्वप्रथम हमें क्या विचार करना है कि मैं कौन हूँ, शुद्ध स्वरूप का ध्यान करना है और उसी का निर्णय करना है। देखिए, जब तक हमारी दृष्टि द्रव्य दृष्टि पर नहीं जाएगी तब तक हमारा कार्य सिद्ध नहीं होगा, इसलिए हमें इन सब का निर्णय करना आवश्यक है। फिर तीन संपत्ति मेरी है, कौन कौन सी? चैतन्य द्रव्य जो मैं हूँ, मेरा चैतन्य गुण और चेतना पर्याय, बस यही मैं हूँ। इसके अलावा जो कुछ है वो सब कैसा है? अज्ञान। सबसे बड़ा पाप क्या है? अज्ञान, जिसे हमें छोड़ना है। मिथ्या दर्शन ज्ञान चारित्र। और ग्रहण क्या करना है? तो सम्यक तो ग्रहण करना है, ठीक है ना। त्याग मिथ्यात्व का करना है और ग्रहण सम्यक्त्व का करना है। मैं व्यस्त त्रस्त अभ्यस्त रहूँ ऐसा विचार का भी त्याग करना है कि मैं संसार से दुखी हूँ, कर्तृत्व, भोक्तृत्व, ममत्व, ज्ञातृत्व बुद्धि वाला हूँ, इस प्रकार की पांच बुद्धियों का त्याग करना है। क्योंकि मैं कौन हूँ? इन पांच प्रकार की बुद्धियों से भी रहित वह मैं हूँ। पुण्य का उदय हो चाहे पाप का उदय हो, कर्म का उदय हो, मुझे कोई विचार नहीं करना। इस प्रकार के सब बुद्धियों का त्याग करके हमें अपने स्वरूप का ख्याल करना, ये हमारी प्रैक्टिस है और ये हमारा होमवर्क। इससे क्या होगा? शरीर कर्म कषाय वाला मैं नहीं हूँ, ऐसी मिथ्या बुद्धि को भी छोड़ना है। तो होगा क्या? हमें फ़ायदा लाभ क्या मिलेगा? भ्रांति टूटेगी, कषाय छूटेगी, तो शांति प्राप्त होगी जो मुझे चाहिए। फिर आत्म के अहित विषय कषाय, ये जो विषय कषाय है ना, आत्मा का अहित करने वाले, मैं वो भी नहीं हूँ, तो हमारा वो विकल्प भी छूट गया। फिर मैं नौ कर्म भाव कर्म आदि को जानने वाला हूँ। ये कषाय, ये जो इस प्रकार की कषाय की भावना ना कि मैं जानने वाला हूँ, जानने वाला हूँ, तो इस प्रकार ज्ञातृत्व बुद्धि भी छूट जाएगी। तो मैं हूँ क्या? मैं मात्र ज्ञाता हूँ, मात्र जानने देखने वाला हूँ, कषाय मेरे अंदर है ही नहीं, तो मैं कैसा हूँ? निष्कषाय हूँ। अस्थि से क्या ग्रहण करना? मैं निष्कषाय वाला हूँ, ज्ञान मात्र हूँ, ये हमको अंदर में ग्रहण करना है। तो जब अपनी दृष्टि हमारे शुद्ध स्वभाव पे रहेगी तब हमारा यह Uttam Tyag Dharm को मनाना और उसको सार्थक होगा। और ऐसा ही यह Uttam Tyag Dharm मेरे अंतर में, मेरी आत्मा में तो है ही, पर मुझे ये, अ, उसका निर्णय हो, ये भावना रखना है। देखिए, हमें आत्मा में कुछ ग्रहण नहीं करना है कि अरे हमें सम्यक दर्शन हो, सम्यक दर्शन की प्राप्ति हो। भी हम क्या कहते हैं कि हमें सम्यक दर्शन की प्राप्ति हो, ये हमारे कहने में आता है, लेकिन उसकी प्राप्ति नहीं करना है। वो तो मुझे प्राप्त है, तो प्राप्त की प्राप्ति थोड़ी करना है।
लक्षण से लक्ष्य की पहचान करनी है ना, तो ये लक्ष्य तो मेरा खुद का ही है, तो मेरे खुद को मुझे क्या प्राप्त करना है, वो वाणी में कहने में अलग आता है, लेकिन यह निर्णय हमें ये करना है कि ये सम्यक दर्शन स्वरूप ही मैं हूँ। ठीक है, इस प्रकार हमें अपने चिंतन की धारा को बहुत सूक्ष्म करनी पड़ेगी, प्रज्ञा चयनी को बहुत सूक्ष्म करना है, तब हमारा ये कार्य सिद्ध होगा। तो हम जरूर अपने इस लक्ष्य में सफल हों, ऐसी हमारी इच्छा, आकांक्षा, भावना है। अभी हमारी कक्षा का समय यहाँ पर पूरा होता है, हम अगली कक्षा में अलग से फिर से चिंतन करेंगे।
आप भी अपना चिंतन इस प्रकार बढ़ाएं। कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए कोई क्वेश्चन हो। तब तक के लिए आपको सादर जय जिनेंद्र।